नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वसिष्ठ आपका सबकीशिक्षा में बेहद स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रही हूँ दाखिले की कम से कम उम्र यानी कि न्यूनतम उम्र और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र यानी अधिकतम उम्र। केंद्रीय विद्यालय में दाखिला प्रक्रिया कक्षा पहली से शुरू होती है और कक्षा पहली में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र कम से कम पाँच साल की होनी चाहिए और यह उम्र का आंकलन हम इकतीस मार्च पर रखकर लगाते हैं। जिस साल में बच्चा दाखिला लेने जा रहा है उस साल के इकतीस मार्च को बच्चे की उम्र कम से कम पाँच वर्ष होनी चाहिए, तभी बच्चे को कक्षा पहली में दाखिला मिलेगा। तो मैं आपको जितनी भी अभी उम्र की जानकारी दूंगी कक्षा पहली से कक्षा दसवीं तक, वह सभी उम्र का आंकलन आप 2020 के 31 मार्च पर रखकर करेंगे। तो कक्षा पहली में दाखिले के लिए बच्चे की कम से कम उम्र होनी चाहिए पाँच साल और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र होनी चाहिए सात साल। कक्षा दूसरी में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र कम से कम होनी चाहिए छः साल और ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए आठ साल। कक्षा तीसरी में दाखिले के लिए बच्चे की उम्र कम से कम होनी चाहिए सात साल और ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए नौ साल। कक्षा चौथी में आठ वर्ष से उम्र का अगर बच्चा कम है तो उसे दाखिला नहीं मिलेगा और दस वर्ष से अधिक बच्चों की अगर उम्र है तो उन्हें दाखिला नहीं मिल पाएगा। कक्षा पाँचवीं में दाखिले के लिए कम से कम उम्र नौ साल और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र ग्यारह साल। कक्षा छठी में दाखिले के लिए कम से कम उम्र दस साल और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र बारह साल। कक्षा सातवीं में दाखिले के लिए कम से कम उम्र ग्यारह साल, ज़्यादा से ज़्यादा उम्र तेरह साल। कक्षा आठवीं में दाखिले के लिए कम से कम उम्र बारह साल और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र चौदह साल। कक्षा नौवीं में दाखिले के लिए कम से कम उम्र तेरह साल और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र पंद्रह साल। और कक्षा दसवीं में दाखिले के लिए कम से कम उम्र चौदह साल और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र सोलह साल। अब आप एक बात पूछेंगे कि कक्षा ग्यारहवीं और कक्षा बारहवीं में न्यूनतम और अधिकतम उम्र क्या है दाखिले की, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि केंद्रीय विद्यालय संगठन के अनुसार कक्षा ग्यारहवीं और कक्षा बारहवीं में दाखिले के लिए कम से कम उम्र और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र का कोई प्रावधान नहीं रखा गया है। सिर्फ एक शर्त रखी गई है कि कक्षा ग्यारहवीं में उसी बच्चे को दाखिला मिल सकता है जिसकी कक्षा दसवीं का रिजल्ट उसी साल आया हुआ हो। उसी प्रकार कक्षा बारहवीं में दाखिले के लिए कक्षा ग्यारहवीं उसी साल अगर पूरी हुई है तभी बच्चे को कक्षा बारहवीं में दाखिला मिलेगा, यानी कि बीच में कोई गैप ना आया हो। और एक सवाल जो बहुत से माता-पिता कहते हैं कि मैम हमारे बच्चे की उम्र पाँच दिन कम है या फिर दस दिन कम है या फिर दस दिन ज़्यादा है, तो क्या यदि हम जिस विद्यालय में, केंद्रीय विद्यालय में अपने बच्चों का दाखिला करवाना चाहते हैं, अगर वहाँ की प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करेंगे तो क्या वह हमारी बात मान लेंगी? तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि कम से कम उम्र और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र में अगर कुछ दिन से या कुछ महीनों से आपका बच्चा रह जाता है तो प्रिंसिपल के पास ऐसा कोई अधिकार नहीं होता कि वह आपको उम्र में छूट दे दे। जी हाँ, प्रिंसिपल के पास इस प्रकार का कोई भी अधिकार नहीं है। अगर आपका बच्चा एक दिन से भी उसका कम से कम उम्र रह रही है या फिर एक दिन भी उसकी उम्र ज़्यादा है तो उसे दाखिला नहीं मिलेगा। अगर प्रिंसिपल कुछ कर सकती है तो वह सिर्फ उन बच्चों के लिए कर सकती है जो विकलांग बच्चे हैं और उनके केस में भी, विकलांग बच्चों के केस में भी सिर्फ अधिकतम उम्र में दो साल की रिलैक्सेशन उन बच्चों को दी जा सकती है जो शारीरिक रूप से किसी परेशानी से ग्रसित है या फिर हम जिन्हें विकलांग बच्चे कहते हैं, उन्हें भी सिर्फ अधिकतम उम्र में दो साल की छूट दी जा सकती है। कम से कम उम्र में उन्हें भी कोई छूट नहीं दी जा सकती है। इसीलिए प्रिंसिपल आपको कम से कम उम्र और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र में कोई छूट नहीं दे सकती अपने स्कूल में दाखिले के लिए केंद्रीय विद्यालय में। सिर्फ और सिर्फ यदि बच्चा शारीरिक रूप से विकलांग है तो ज़्यादा से ज़्यादा दो साल के उम्र में छूट प्रिंसिपल दे सकती है। तो यह थी जानकारी जो मैं आपको देना चाहती थी कम से कम उम्र और ज़्यादा से ज़्यादा उम्र से संबंधित। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक भी करिएगा और यदि आपने अभी तक सबकीशिक्षा को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आज ही सबकीशिक्षा को सब्सक्राइब करेगा, करिएगा, क्योंकि सबकीशिक्षा वीडियो लाता है शिक्षा के विषय पर, सरकारी योजनाओं पर, पेरेंटिंग पर और बहुत से ऐसे महत्वपूर्ण विषयों पर जिनकी हमें ज़रूरत होती है। अब मुझे drshradhavasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।